हाय डियर स्टूडेंट्स, आज हम आपको बताने वाले हैं बहुत ही इम्पोर्टेंट न्यूज़ आपके रिज़ल्ट से, जो कि है यूपी बोर्ड टेंथ ट्वेल्थ का रिज़ल्ट 2020 तैयार होने लगा है। यूपी बोर्ड का रिज़ल्ट विषयवार अंकपत्र पर चढ़ाए जा रहे हैं मार्क्स। ठीक है, न्यूज़ काफ़ी इम्पोर्टेंट है और ये आपके माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश से ये न्यूज़ दी गई है। कंप्लीट आपको देख लेते हैं अच्छे तरीके से इसको। यूपी बोर्ड कक्षा 10 और 12 का रिज़ल्ट 2020 का। यूपी बोर्ड की हाई स्कूल और इंटरमीडिएट की परीक्षा का परिणाम तैयार होने लगा है। नब्बे फ़ीसदी से अधिक कॉपियों का मूल्यांकन जो है पूरा हो चुका है। ठीक, पूरा होने के साथ ही बच्चों को मिले अंक का विषयवार अंक पत्र पर चढ़ाए जाने लगा है, जिससे तेज़ी से मूल्यांकन हुआ है। परिणाम जून अंत तक आने की पूरी संभावनाएं बन गई हैं। इसी के साथ परीक्षा में सम्मिलित 50 लाख से अधिक छात्र छात्राओं का इंतज़ार भी पूरा हो जाएगा। बहुत इंतज़ार है, हमें भी बहुत बेसब्री से इंतज़ार है। और मूल्यांकन और परिणाम तैयार करने की शानागस्त पर लगातार समीक्षा हो रही है। तेईस मई तक कुल तीन पॉइंट वन ज़ीरो उत्तर पत्रिकाओं में सेवा दो करोड़ से अधिक मूल्यांकन हो चुका है। अब तक नब्बे परसेंट प्रतिशत से अधिक कॉपियाँ जांची जा चुकी हैं और इस हफ्ते भी सभी दो सौ इक्यासी केंद्रों पर मूल्यांकन पूरा हो जाएगा। सूत्रों के अनुसार परीक्षार्थियों को विभिन्न विषयों से मिले नंबर अंकपत्र पर चढ़ाने के लिए कंप्यूटर फॉर्मों को तीन चरणों में भेजे जाते हैं। पहले चरण में मतलब जो आपके जो नेट पर आपकी मार्कशीट अपलोड होती है वहाँ पर पहले चरण के अंक भेजे जा चुके हैं, जबकि दूसरे चरण के अंक एक दो दिन में भेजे जाएंगे। अलग अलग विषयों के अंक रोल नंबर के अनुसार चढ़ाए जा रहे हैं। तीसरे चरण में अंक भेजने के बाद मिलान का काम शुरू होगा। मतलब किसी बच्चे के नंबर जो है सही हैं, बिल्कुल चेक करके नंबर चढ़ाए जाते हैं। मूल्यांकन पूरा होने के बाद एक महीने में परिणाम घोषित हो जाता है। इस लिहाज से जून अंत तक रिजल्ट आने की पूरी संभावनाएं हैं। इसलिए भी है क्योंकि सचिव नीना श्रीवास्तव को मिला तीन महीने का सेवा विस्तार भी तीस जून को समाप्त हो रहा है। तो वीडियो को दिल से लाइक करें और जो स्टूडेंट इच्छुक हों अतुल महेश्वरी जो फाउंडेशन है, जो स्कॉलरशिप है, उसकी तैयारी करने के लिए, तो वो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। उसकी तैयारी भी हम जल्द से जल्द शुरू कर देंगे।